जैंग्रू परुम्पुजात सिसी बड़ता ने अस्रम के किसी कर्मी को देखकर बोले क्या रहे तुमको तो देखता ही नहीं हूँ प्राथनाय में भी नहीं आते हो वक्त कर्मी खड़े होकर सिस्री पित्रुदेव को प्रमयम करके बोले जी सरीर खराब था स्रिस्रिर पित्रदे बोलने है सरीर खराब होने पर फिर दोस क्या है प्राता काल उटना नहीं है प्रातना नहीं है ख्यान भर्द रूप कर बोले है उनको इश्ट को केंद्र करके जिबन के सभी काम का अभ्यास करना चाहिए सब्वेर एउठ प्रात्ता कृत्याधी कर कपड़ा बदलना चाहिए लाब और पूजा या इस्ट्रकृतिकर प्रात्तना में आना चाहिए तुमारा प्रात्तना ही सेकंडारी या गौन है मुझे चाहिए हजार प्रेसर हो जो जोला जो ही हो ठीक समय पर प्रात्तना करता हूँ निष्टा ही मेरे सरीर को धक्का देते आ है नाम करना, पैखना जाना, ठाकूर बानी जाना, प्रात्तना करना सब करता है ठाकुर्भोग होने के बाद जिसको खाने का अभ्यास है वो एसा ही करता है वो ठीक समय पर ठाकुर्भोग दे कर प्रसाद खा कर अफिच जाता है मेरे घर का कोई भी ठाकुर्भोग होने से पहले नहीं करता है इसलिए प्रतितिन नियवित ठाकुर भोग दिये जाता है उसके बाद हम लोग प्रसाद पाते हैं केवल यही मामला नहीं प्रतिक मामला में ही यही बात है जिवल के समस्त कर्या उनको केंद्रा करके करनी चाहिए जो उनको सेकेंडरी या गौन करने में ही अभ्यस्त है वे बोलेंगे जो परिष्थिती है उसमें कैसे करूँगा इस तरह से बात काट कर निकलेंगे उनको जिवन में प्राइमेरी करने के लिए साधरा की जरूत है अनुसिलन की जरूत है दिख्या के समय जो संकल्प लिया हूँ ठीक ठीक उसका पालान करने के लिए निष्टा की जरूत है जिसमें निष्टा नहीं है उसमें इष्ट के लिए प्रेम भी नहीं है जो आत्मके द्रिके है वे बोलेंगे इतने दिनों तक ठाकुर सेबा किया है इस्टरगूतिक किया है क्या हुआ इसके बाद बोहिरागत एक भाई की जिक्यासा से प्रसगातर हुआ है जैगुरू